हाँ जी, हेलो, नमस्कार, welcome to Inculcate Learning. Good evening everybody, good evening Damodar. एक सेकेंड रुकिए भाई, मैं साइड में ये ओपन कर लेती हूँ ताकि कमेंट्स दिख जाएं मुझे। काफ़ी दिन हो गए दामोदर दिख नहीं रहे, तीन चार क्लासेस से मिनिमम। पता नहीं आपकी तबीयत ठीक चल रही है? ओके, आज का सेशन शुरू हो उससे पहले मैं एक बात बता देती हूँ, मेरी तबीयत आज दोपहर के बाद से गड़बड़ चल रही है, गला बिल्कुल ऐसे चौक हो रखा है, बट स्टिल मैंने ये क्लास शेड्यूल कर रखी थी तो I thought ले ही लेती हूँ। सुबह की क्लास शायद नहीं ले पाऊंगी, ज़्यादा तबीयत ख़राब लग रही है मुझे कि सुबह तक तो डेफिनेटली हो जाएगी, ठीक है। तो कल सुबह की तो नहीं होगी, शाम की मैं ट्राई करूँगी कि हाँ मैं ले पाऊँ, ठीक है। तुम्हारी तबीयत ठीक है दामोदर? क्लासेस नहीं ले पा रहे तुम भी, नेहा की भी डाउन डाउन चल रही थी। चलिए कोई बात नहीं, ध्यान रखिए भाई तबीयत का। ओके, फिफ्टी सेवन क्लास है ये हमारी, mass media and society के ऊपर हमें बात करनी है। Mass media की थियरीज जो है वो एक क्लास बच जाएगी हमारी क्वेश्चन प्रैक्टिस के अलावा communication से, ठीक है। सो कल शाम तक वो मैं ट्राई करूंगी क्लास लेने की कि mass media की थियरीज जो है वो मैं करवा पाऊँ। This is presented by me Ravina. अगर आपको वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लग रही हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Inculcate Learning को बिल्कुल फ्री है सब्सक्राइब करना। चलिए शुरू करते हैं। देखिए मास communication हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। मास communication क्या होता है, जब एक जो मैसेज जो है वो एक सोर्स से लार्ज नंबर ऑफ, ओके आप ठीक हैं, गुड, तबीयत का ध्यान रखिए। ज़्यादा लोगों तक हम जब मैसेज पहुंचाने की ट्राई करते हैं, ज़्यादा एरिया में, मतलब लाखों करोड़ों लोगों तक मैसेज जा रहा है, तो वो क्या है जी, मास communication. मतलब आप कम्युनिकेट कर रहे हैं मासेज से। तो ऐसा तो नहीं हो सकता कि आप मासेज से कम्युनिकेट करें और मैसेज इंडिविजुअली सुना सुना के आए धीरे धीरे सबको, ऐसा नहीं है पॉसिबल ना। तो मास communication मतलब सबको एक साथ मैसेज दे रहे हैं। तो जो मीडिया कवर करता है मासेस को, उसको हम mass media बोलते हैं। इस mass media में newspaper, journals, radio, TV, cinema, social media जैसे कि फेसबुक, ट्विटर, ये सारी चीजें आ जाती हैं जी इसमें, ठीक है। Then आता है टर्म जो है ये mass media, ये यूरोप में सबसे पहले यूज हुई, शुरू हुई यूज होना नाइनटीन ट्वेंटीज में। जो वर्ल्ड वॉर सेकेंड था उससे पहले न्यूज़पेपर ही जो है एक mass media के चैनल की तरह यूज किया जाता था। वो जैसे अभी आगे आपको शायद देखने को मिलेगा कि 1925 टू 30 के बीच में, 27 आई थिंक 1927 में टेलीविजन का जो है वो आविष्कार कर दिया गया था, बट वो एक mass media के चैनल की तरह यूज नहीं होता था उस टाइम तक, ठीक है ना। तो जब तक पोस्ट ये जो वर्ल्ड वॉर सेकेंड था हमारा, सेकेंड वर्ल्ड वॉर का पीरियड, तब तक मेजर mass media का सोर्स क्या था, न्यूज़पेपर था, ये ध्यान रखिएगा। आफ्टर that जो टर्म mass media है उसको वाइडन कर दिया गया और उसमें रेडियो, टेलीविजन, सिनेमा सारी चीजें जो है वो इंक्लूड मानी जाने लगी। फंक्शन की बात करें I am really sorry. Function की बात करें तो इंफोटेनमेंट यानी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए along entertainment, information plus entertainment से मिलाया है, मिलके बनाया है ये। एजुटेनमेंट यानी education प्लस एंटरटेनमेंट, ठीक है। तो हम mass media जो है वो क्या करता है, education भी प्रोवाइड करता है एंटरटेनमेंट के साथ साथ और इंफॉर्मेशन भी प्रोवाइड करता है एंटरटेनमेंट के साथ साथ, इसलिए इसको इंफोटेनमेंट और एडुटेनमेंट जो है वो बोला जाता है। टाइप्स की बात करें mass media की तो एक होगा ट्रेडिशनल मीडिया, जैसे हर एक सोसाइटी में एक रिस्पेक्टिव फोक या कल्चरल हेरिटेज होती है, जैसे फोक या क्लासिकल आर्ट हो गई, डांस, सॉन्ग, ये सारी चीजें, वो भी एक तरीके से एक मैसेज कैरी करते हैं ना कि कैसे उनका जो कल्चर है वो पहले रहते थे, या कैसे जैसे कोई ड्रामा है किसी का कल्चर या पेंटिंग्स जो है, तो वो एक तरीके से ट्रेडिशनल मीडिया का काम करते हैं, क्योंकि वो कॉन्टिन्यूसली स्पॉन्टेनियसली कन्वे करते हैं एक लार्ज नंबर ऑफ ऑडियंस को कुछ ना कुछ मैसेज, ठीक है। This media also fulfills the commitment of जो इंफोटेनमेंट और एडुटेनमेंट की हमने बात की, तो ट्रेडिशनल मीडिया मतलब जो पहले से चीजें चली आ रही हैं वो। प्रिंट मीडिया जो मॉडर्न टाइम में प्रोडक्शन हुआ प्रिंट मीडिया का, जैसे न्यूज़पेपर हो गए, जर्नल्स हो गई, मैगजीन्स हो गई, बुक्स या पीरियोडिकल्स हो गए, जहाँ पे लिख के बताई गई हैं चीजें ना, तो वो क्या हो गया एक तरीके से प्रिंट मीडिया हो गया। नेक्स्ट आता है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है एक सॉर्ट ऑफ रिवॉल्यूशन है mass media सर्विसेज में। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में हम रेडियो, टेलीविजन, सिनेमा, इन सब चीजों को इंक्लूड करेंगे। Then आता है सोशल मीडिया या वेब मीडिया, जो इसके भी बाद अब जो चीजें होती हैं जैसे ट्विटर हो गया, लिंक्डइन हो गया, गूगल हो गया, तो ये सारी चीजों जो है वो सोशल मीडिया इंक्लूड करता है इन सब चीजों को। सिग्निफिकेंस की बात करें सो ऑब्वियसली इंडिस्पेंसेबल सोर्स है इंफॉर्मेशन का, हमें बेहद इंफॉर्मेशन मतलब भरमार है इंफॉर्मेशन की जब हम mass media की बात करते हैं। एम्प्लॉयमेंट जनरेटर है, क्योंकि ये फील्ड ही अपने आप में जो है इतना बड़ा फील्ड हो गया कि उसमें वो जो इंफॉर्मेशन पहुंचाने के लिए चीज़ें चाहिए, इंफॉर्मेशन निकालनी है आपको, तो वो एक एम्प्लॉयमेंट जो है वहाँ पे बहुत सारे अवेलेबल हैं, चाहे वो रिपोर्टर रिपोर्टिंग के फील्ड में हो गई, ठीक है, तो वो बहुत सारे एरियाज हो जाएंगे जहाँ पे हम बोल सकते हैं कि mass media जो है वो जनरेट करता है एम्प्लॉयमेंट को। Opening of professional courses and self occupation, आप सेल्फ ऑक्यूपेशन भी कर सकते हैं, प्रोफेशनल कोर्सेज जो हैं वो भी यहाँ पे हैं चीज़ें कि mass media के जैसे मास communication के अलग से कोर्सेज होते हैं। education प्रोवाइडर भी हो गया mass media, जैसे अभी देखा जाए तो मतलब बहुत ज़्यादा लोगों तक हमारा चैनल पहुंचा नहीं है, बट जिन तक पहुंचा है उस हिसाब से तो अगर मान लो पच्चीस, बीस, बाईस, तेईस हजार सब्सक्राइबर्स हैं, तो उन तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाना भी तो एक तरीके से एक इंसान जब बाकी सबको इन्फॉर्मेशन दे रहा है किसी टॉपिक से रिलेटेड, तो वो education ही तो प्रोवाइड हो गई ना with the help of media, social media.
एंटरटेनमेंट प्रोवाइडर हो गया, सोशल रिफॉर्मर जो है एक तरीके से बोल सकते हैं, क्योंकि सोसाइटी की झलक इसमें दिखती है और जो चीज़ें यहाँ पे हैं वो भी एक सोशल जो है लेवल पे रिफॉर्म्स ला सकती हैं। Ambassador of a society's culture, history या values, messenger of society's problems या पॉलिटिकल अवेयरनेस। तो हमें हर चीज़ जो है और इन सब चीज़ों को मिला के हम क्या बोल देते हैं इसको, एडुटेनमेंट या फिर इंफोटेनमेंट, क्योंकि इन कहीं ना कहीं इंफॉर्मेशन प्लस education दोनों चीज़ें हमें यहाँ से मिल रही हैं। देन है जी influence of mass media on society. Society के ऊपर पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही इन्फ्लुएंस हो सकते हैं। पॉजिटिव में ट्रस्ट वर्दीनेस देखी जाएगी, जो शॉप कई बार शॉपिंग हैबिट्स को भी इन्फ्लुएंस करते हैं कि जो चीज़ आपको चाहिए होती है वो बार बार आपके सामने स्क्रॉल करते हैं, अगर आपने एक बार सर्च कर लिया उसको तो। मतलब आपने गूगल पे कोई चीज़ सर्च की है, जब आप यूट्यूब खोलेंगे तो उसमें भी बीच में आपको जैकेट्स ही दिखेंगी जो आपने वहां पे सर्च की थी गूगल पे, ठीक है। तो अलग अलग टाइप की चीज़ें वो आपको दिखाता रहेगा, तो शॉपिंग हैबिट्स जो है वो भी इन्फ्लुएंस होती हैं। नेगेटिव इन्फ्लुएंस भी रहेगा क्योंकि यंग जनरेशन के ऊपर बहुत कई बार क्या होता है, बहुत गलत प्रभाव जो है mass media का पड़ता है। इंटॉक्सिकेटिंग यंग जनरेशन का में भी कहीं ना कहीं रोल आ जाता है mass media का, और इंक्लिनेशन टुवर्ड्स वायलेंस भी mass media की वजह से होता है। तो ये नेगेटिव इन्फ्लुएंस हो गए और ऊपर वाले <coughs> पॉजिटिव इन्फ्लुएंस हो गए। देन जो mass media है उसकी हिस्टोरिकल ग्लिम्पसेस हैं कुछ, एक एक आधी बार क्वेश्चन आया हुआ है इनसे, लास्ट में बता दूंगी एटलीस्ट कितना पोर्शन आपको याद रखना है, ठीक है। जैसे फर्स्ट हैंड रिटन न्यूज़पेपर कब आया, इटली में सर्कुलेट हुआ 1566 में। अब पॉइंट ये है कि अगर आपको डेट याद नहीं है बट आपको ये तो दिमाग में कॉन्सेप्चुअली रहना चाहिए ना कि अच्छा हैंड रिटन न्यूज़पेपर करके भी कुछ सर्कुलेट हुआ था, मतलब हाथ से लिखा हुआ न्यूज़पेपर, ठीक है। फर्स्ट एवर प्रिंटेड न्यूज़पेपर जो है वो जर्मनी में 1609 में पब्लिश हुआ। फर्स्ट इंग्लिश न्यूज़पेपर जो कि क्या था, द वीकली न्यूज, वो 1622 में इंग्लैंड में पब्लिश हुआ। जर्नलिज्म जो है वो 1883 में स्टार्ट हुआ, कहाँ से, Chartered Institute of Journalist in England. Then है जी रेडियो। रेडियो की अगर बात करें तो first identified and studied by German physicist Heinrich Hertz, और इसीलिए जो रेडियो वेव्स हैं उनकी फ्रीक्वेंसी को क्या बोलते हैं हम, किस में मेजर करते हैं, हर्ट्ज में मेजर करते हैं, इन्हीं के नाम के पीछे आई हैं चीजें। रेडियो जो है वो किसने इन्वेंट किया था, इटली में 1895 में इन्वेंट हुआ था, गुलिल्मो मार्कोनी। अगर इतना आइडिया होना चाहिए कि कौन सी ईयर के आसपास के, अच्छा पहले रेडियो आया है तो कहाँ पे कित, मतलब अगर पहले न्यूज़पेपर प्रिंट होने लगा है तो पहले न्यूज़पेपर किस टाइम तक आ गया था, कब तक रेडियो आ गया था, इस टाइप की चीजें हमें पता होनी चाहिए। सो, एक इफेक्टिव जो है चैनल ऑफ mass media जो है वो यूज हुआ था वर्ल्ड वॉर टू के दौरान, ठीक है। सो, ये क्योंकि ये न्यूज़पेपर से भी ज्यादा फास्ट जो है इंफॉर्मेशन को स्प्रेड कर रहा था। सो, रेडियो कब यूज होना शुरू हुआ कमर्शियली, 1900 में।
टेलीविजन की अगर हम बात करें तो मैकेनिकल टेलीविजन जो है वो इन्वेंट किया था जॉन लॉगी बैरड ने स्कॉटलैंड में, इनके साथ मिलके यूएस के, यूएसए में इन्होंने नाइनटीन ट्वेंटीज में, ठीक है। पॉइंट क्या है, सिर्फ इतना पता होना चाहिए कि हाँ टेलीविजन रेडियो के बाद आया, क्योंकि कई बार हाई जो क्रोनोलॉजी है वो पूछ ली जाती है। सो फर्स्ट कलर टीवी की अगर हम बात करें, ब्रॉडकास्ट आएगा, फर्स्ट कलर टीवी ब्रॉडकास्ट जो वो यूएसए में हुआ था 1951 में, यानी कि वर्ल्ड वॉर टू के बाद की बात हो रही है। ड्यूरिंग 1950s जो है वो television became a household name, ठीक है। देन आता है जी सिनेमा आया टीवी के बाद जो है सिनेमा में भी इसकी रूट्स जो है वो फर्स्ट स्क्रीन क्या शॉर्ट फिल्म से हुई, किसने शुरू किया वो यहाँ नाम है, नाइन एटीन नाइनटी फाइव की बात है। पहली कलर मूवी जो है वो इंग्लैंड में शूट की गई थी 1902 में, यानी भारत में अभी तक ये चीजें नहीं है। ये देखिए सोशल मीडिया की अगर बात करें तो 1979 में यूजर नेट नाम का एक सोशल मीडिया, जैसे अब फेसबुक है वैसे ही यूजर मीडिया नाम, यूजर नेट नाम से यूएसए में जो है क्रिएट किया गया सबसे पहले social media. First recognisable social media site जो है वो सिक्स डिग्रीज थी, जो कि 1997 में थी। फेसबुक और ट्विटर की बात करें 2006 में आए, व्हाट्सएप की बात करें 2009 में, और व्हाट्सएप को किसने, ब्रायन एक्टन और जेन कॉम ऑफ यूएसए ये बोला जाता है, फॉर्मर एम्प्लॉय थे वो याहू के, यानी याहू इससे तो पहले ही आ गई थी, ठीक है। ये इंडिया के हैं कुछ एक ना समाचार पत्र, जो इंडिया का मीडिया हिस्ट्री है उसकी बात हो रही है यहाँ पे। ये क्वेश्चन जो है वो प्रीवियस ईयर में एक बार आया हुआ है। बंगाल गैजेट जो है वो फर्स्ट इंग्लिश डेली पब्लिश था इंडिया में 1780 में, ठीक है, जेम्स ऑगस्ट हिकी। सो ये कई बार हिस्ट्री में भी पूछा जाता है, बट हाँ हमारे paper 1 में ये क्वेश्चन एक बार आया हुआ है। समाचार सुधा वर्शन की बात अगर हम करें तो फर्स्ट हिंदी डेली पब्लिश्ड था किसमें, इंडिया में 1854 में। समाचार दर्पण की बात कर रखी है यहाँ पे, वो फर्स्ट वर्नैकुलर डेली था किसमें, बंगाली में। ओरिएंटल मैगजीन या कैलकाटा अम्यूजमेंट की बात की गई है, वो फर्स्ट मैगजीन थी 1785 में। Associated press of India API, इसको याद रख लीजिएगा, ये फर्स्ट न्यूज एजेंसी थी इंडिया की, किसने एस्टेब्लिश की थी, केसी रॉय ने 1905 में, ठीक है। अगर सारी चीजें याद ना रहे तो कुछ कुछ जो थोड़ा बहुत ध्यान रहे वो ध्यान रखिएगा। राजा हरिश्चंद्र, ये इंपॉर्टेंट है, याद भी रहती होगी आपको, पहली फुल लेंथ फिल्म थी, किसने प्रोड्यूस की थी इंडिया में, दादा साहब फाल्के ने, और उन्होंने इसीलिए उनको the pioneer of Indian cinema भी बोला जाता है, और सिनेमा में ये अवार्ड भी दिया जाता है, Dada Saheb Phalke award. News agency जो है इंडिया की वो थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है, press trust of India PTI, largest news agency है ये इंडिया की, जो कि 1947 में फाउंड की गई और 1949 में शुरू की गई, मतलब फंक्शनिंग करना शुरू किया उसने।
UNI United News of India, ये इंडिया की another news leading news agency है 1959 में कंपनीज़ एक्ट 1956 के अंडर शुरू की गई। Indo Asia news service IANS ये भी 1986 में एस्टेब्लिश हुई और ये 24 आवर्स 24 इंटू सेवन वाले जो सर्विस है वो प्रोवाइड कर रही है। हिंदुस्तान समाचार 1948 में। ऐसे ही समाचार जो है वो हिंदुस्तान समाचार था, ये समाचार था। अब ये जो चार एजेंसीज हैं, पीटीआई, यूएनआई, समाचार भारती और हिंदुस्तान समाचार, इनको मिला के 1976 में इमरजेंसी के दौरान समाचार शुरू किया गया, ठीक है, इनको मिला के। समाचार भारती जो है वो फर्स्ट बाईलिंगुअल न्यूज एजेंसी थी, ये ध्यान रखिएगा। ये ऑपरेशनल कब हुई? 1967 में। Non aligned news agency pool NANAP, ये भी ऑर्गेनाइजेशन है जो न्यूज एक्सचेंज करने के लिए यूज होती है। इसमें से एक चीज याद रखिएगा, कौन सी? जो फर्स्ट प्रेस कमीशन है वो 1952 में कॉन्स्टिट्यूट किया गया, जेएस राधाकृष्ण के उसके अंदर चेयरमैनशिप के अंडर, ठीक है। और इन्होंने रेकमेंड किया कि एक रजिस्ट्रार ऑफ न्यूज़पेपर होना चाहिए इंडिया में और एक प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद इन्होंने 1952 में किया और ये देखिए रजिस्ट्रार ऑफ न्यूज़पेपर जो है वो 1956 में कॉन्स्टिट्यूट भी हो गया on the recommendation of first press commission, ठीक है। सेकंड प्रेस कमीशन की अगर बात करें तो 1978 में सेटअप हुआ जस्टिस पीसी गोस्वामी के अंडर, और इन्होंने इनको ये कब कॉन्स्टिट्यूट किया गया? 1980 में, किसकी चेयरमैनशिप में? के के मैथ्यू की चेयरमैनशिप में, ठीक है। देन है जी प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया, इसका हेडक्वार्टर याद रखिए, कई बार पूछ लिया जाता है। प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर है जी दिल्ली। 1966 में इसको जो किसने रेकमेंड की थी, फर्स्ट प्रेस कमीशन ने रिकमेंडेशन दी थी। उसके बाद इसको, क्योंकि फर्स्ट प्रेस कमीशन ने दो चीजों को रिकमेंड किया था, एक रजिस्ट्रार ऑफ न्यूज़पेपर वो 1956 में, और इसके 10 साल बाद 1966 में प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया, ये याद रखिएगा, ठीक है। देन ओके, ये सुप्रीम कोर्ट आएगा, इसको ध्यान रखिए और पढ़ लीजिएगा एक बार इस स्लाइड को कंप्लीट। देन है जी प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो पीआईबी। आजकल भी अगर आपको ये बेसिकली नोडल एजेंसी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, जो कि इंफॉर्मेशन देती है गवर्नमेंट के प्लान, पॉलिसीज और इन बारे में। तो अगर आपको किसी पॉलिसी में कभी कोई डाउट हो ना, तो आप कोई भी चीज मतलब उस पॉलिसी का नाम या कुछ भी डाल के आगे पीआईबी लिखिए, ठीक है। तो वो प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो जो है, और ऐसे ही एक चैनल भी मिलेगा आपको पीआईबी का यूट्यूब के ऊपर, ओके। तो वहाँ से आपको क्या है, एक जेन्युइन इंफॉर्मेशन जो है वो मिल सकती है। पीआईबी जो है वो 1919 में एस्टेब्लिश हुई थी, इसका हेडक्वार्टर भी न्यू दिल्ली में है। अब बात आती है आपको याद रखने वाली चीजें। अब जो दो तीन स्लाइड आएँगी इनको याद रख लीजिएगा, क्योंकि मैंने बाकी सारी जो चीजें हैं या जो क्वेश्चंस हैं उसमें से जिस्ट में है ये चीजें, तो ये तो एटलीस्ट याद रखिएगा कि क्या तक कौन सा क्वेश्चन कब आ जाए। First multilingual news agency question पूछा गया है, कौन थी? हिंदुस्तान समाचार। बंगाल गैजेट जो है वो पहला न्यूज़पेपर था इंडिया में, 1780 में शुरू हुआ था, जेम्स ऑगस्टस हिकी ने शुरू किया था।
Newspaper with maximum circulation, यानी सबसे ज्यादा कौन सा न्यूज़पेपर बिकता है? दैनिक भास्कर। तो पहला हिंदी न्यूज, मतलब मैक्सिमम बिकने वाला हिंदी न्यूज़पेपर भी यही हो गया, दैनिक भास्कर। इसका हेडक्वार्टर है भोपाल में। English newspaper with maximum circulation Times of India, याद रखिएगा ये नाम तीन चार ना। उत्तर प्रदेश में पब्लिश होते हैं मैक्सिमम न्यूज़पेपर जो है इंडिया में, फॉलोड बाय महाराष्ट्र। और मैक्सिमम न्यूज़पेपर जो है इंडिया में पहले हिंदी, मतलब हिंदी में ज्यादा पब्लिश होते हैं, और क्योंकि मैक्सिमम न्यूज़पेपर सर्कुलेशन वाला कौन सा है, दैनिक भास्कर है ना, और वो हिंदी में है, ठीक है। सो हिंदी में पब्लिश होते हैं मैक्सिमम न्यूज़पेपर्स और उसके बाद फिर इंग्लिश में। अदरवाइज बारह जो इक्कीस स्टेट ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं उनमें भी पब्लिश होते हैं न्यूज़पेपर्स ना, अलग अलग जगह पे। पायनियर कौन है साइलेंट फीचर फिल्म के इंडिया में? दादा साहेब फाल्के हैं। All India Radio A I R broad किसके लिए? ब्रॉडकास्टिंग के लिए। कब नेम किया गया? 1936 में। DAVP directorate of advertising and visual publicity, ये फुल फॉर्म याद रखिएगा। न्यूज़पेपर एक एग्जाम्पल है एसिंक्रोनस, स्पेलिंग ठीक कर लीजिएगा, असिंक्रोनस मीडियम का। सिंक्रोनस और एसिंक्रोनस दोनों मैंने आपको बहुत बार समझा रखे हैं। मेन ऑब्जेक्टिव क्या है एफएम स्टेशन का? Is in radio is entertainment, information और इंटरेक्शन, ठीक है। Community radio is of a radio service caters to the interest of local resident, वो कम्युनिटी रेडियो रहेगा। ऑल इंडिया रेडियो जो है 1936 से पहले उसको किस नाम से जाना जाता था? State broadcasting service. The biggest news agency कौन सी है इंडिया की? पीटीआई। ये कुछ एक डेज हैं भाई, ये डे याद रख लीजिएगा क्योंकि नेशनल प्रेस डे का क्वेश्चन आया हुआ है प्रीवियस ईयर में। ओके, सो हो सकता है इन बाकियों में से भी, या world press freedom, I am sorry, इस तरीके का कोई क्वेश्चन आए तो ये नाम जो है communication के फील्ड में एटलीस्ट ये जो डेट्स हैं ये याद रखिएगा। World radio day, television day, world social media day, national journalism day, national press day या फिर वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे, ठीक है, इनको याद रखिएगा। तो अगर कुछ समझ नहीं आया हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। कल सुबह की क्लास मैं नहीं ले पाऊंगी, शाम तक अगर तबीयत ज्यादा ही खराब होगी कल भी तो देख लीजिएगा, शेड्यूल कर दूंगी अगर क्लास लूंगी तो, ठीक है। This was all about today. Thank you so much for watching. Be happy, keep smiling, be consistent in your studies. रोज थोड़ा थोड़ा जो है आपको पढ़ना है और रोज थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहिए और Inculcate Learning को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बिल्कुल फ्री है, ठीक है। Thank you.